जय शिव शंकर मित्रों, मैं आप सभी का हरीश पांडे आज फिर से आप makar rashi वालों के लिए खुशखबरी से भरा हुआ एक वीडियो लेकर के, महत्वपूर्ण वीडियो लेकर के आया हुआ हूँ। और ये वीडियो सूर्य की राशि परिवर्तन की भांति ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये बुध से संबंधित वीडियो है। बुध अभी तक वक्री थे और अस्त थे, और एक बात ज्योतिष में पाई गई है कि बुध जब वक्री और अस्त होते हैं तो केवल नुकसान करने का काम करते हैं, छीनने का काम करते हैं। तो क्या-क्या छीना आपसे, उस पर भी चर्चा करेंगे, और क्या-क्या आज आपको प्राप्त होगा उस पर भी चर्चा करेंगे। तो आप सभी वीडियो में बने रहिए मित्रों। वीडियो शुरू करने से पहले एक आवश्यक सूचना कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो चलिए मित्रों, वीडियो की करते हैं शुरुआत। वीडियो स्किप मत कीजिएगा वरना समझ में नहीं आएगा आपको। देखिए मित्रों, बुध आपकी बुद्धि, वाणी, व्यापार और गणित के कारक ग्रह होते हैं और नव ग्रहों में इन्हें युवराज की संज्ञा प्राप्त है। बहन बुआ के भी कारक बुध होते हैं। जब बुध आपकी कुंडली में मजबूत होते हैं तो आप एक अच्छे व्यापारी होते हैं, आपको कभी पैसों की कमी नहीं होती और लोग आपकी वाणी से प्रभावित होते हैं। आपको बहन और बुआ का सुख प्राप्त होता है। और इसके विपरीत जब बुध खराब होते हैं तो समस्याओं का पहाड़ टूट पड़ता है। ऐसा इंसान तर्क वितर्क में काफ़ी कमज़ोर होता है। ऐसे इंसान को तर्क में कोई भी हरा सकता है। तो अब देखिए क्या होने जा रहा है, बल्कि हो चुका है। मैं ये वीडियो समय न मिलने के कारण टाइम से पहले नहीं बना पाया, आज मैं बना रहा हूँ। बुध पंद्रह मई, चौदह मई को उदय हो चुके हैं और पंद्रह मई को मार्गी भी हो चुके हैं। अभी तक बुध मेष राशि में, अर्थात आप makar rashi वालों के चतुर्थ भाव में वक्री और अस्त दोनों चल रहे थे। अब पहले ये जानते हैं कि बुध के वक्री और अस्त होने से आपका नुकसान क्या हुआ। तो देखिए, बुध आपकी कुंडली में षष्ठम भाव और भाग्य भाव के अधिपति हैं, कारक ग्रह हैं।
षष्ठम भाव किसका होता है? ऋण, रोग, शत्रु। तो बुध जब वक्री होते हैं तो नुकसान कराते हैं। तो बुध जब वक्री हुए चतुर्थ भाव में तो आपके षष्ठम भाव को उन्होंने डाउन किया, अर्थात ऋण बढ़ाया, आपका कर्जा बढ़ाया, रोगों की वृद्धि की, दवाई हॉस्पिटल का खर्चा लगवाया और आपके शत्रुओं की संख्या में भी वृद्धि की। और बुध आपके भाग्य भाव के भी मालिक होते हैं, अतः आपके भाग्य को भी मंदा किया बुध ने, आपको आपके भाग्य का भी सपोर्ट नहीं मिला। लेकिन अब प्रसन्नता की बात यह है कि बुध अब उदय भी हो चुके हैं और मार्गी भी हो चुके हैं, और इसका मतलब ये है कि बुध काफ़ी प्रबल हो चुके हैं और अब बुध काफ़ी अच्छा रिजल्ट आप makar rashi वालों को देने जा रहे हैं। वो रिजल्ट क्या-क्या होंगे चलिए अब हम जानते हैं। सबसे पहली बात तो काफ़ी समय से खानदानी प्रॉपर्टी को लेकर के अगर कोई विवाद चल रहा था तो वो विवाद समाप्त होने के योग बनेंगे। घर से दूर जाने के योग बनेंगे, लेकिन पैसा कमाने के लिए। आप पैसे कमाने के लिए घर से दूर जा सकते हैं और अच्छा खासा पैसा कमाएँगे। बुध के मार्गी और उदय होने के फलस्वरूप आपकी इनकम में वृद्धि देखने को मिलेगी। आपकी डेली इनकम जो पिछले दिनों में कम हो गई थी उसमें वृद्धि होगी। आपके पिता और सीनियर अधिकारी आपको सपोर्ट करेंगे। को-, कोई सज्जन बार-बार कमेंट बॉक्स में कहते थे ना कि आप केवल माता के विषय में बताते हैं, पिता के विषय में बताते ही नहीं। तो मैं अब बता रहा हूं कि इस गोचर के, सॉरी, इस, इस परिवर्तन के फलस्वरूप आपको आपके पिता और सीनियर अधिकारी दोनों का सपोर्ट मिलेगा, सहयोग मिलेगा। आपको इस परिवर्तन के फलस्वरूप मानसिक शांति प्राप्त होगी और उस मानसिक शांति के कारण आपके निर्णय बिल्कुल सही साबित होंगे, आप सही निर्णय लेने में सफल होंगे। नई नौकरी और व्यवसाय के योग बनेंगे। आप काफ़ी दिनों से बेरोजगार बैठे थे, आपको जॉब नहीं मिल रही थी, तो आपको नई नौकरी और जो व्यवसाय के योग दिखने शुरू हो जाएंगे। इसमें आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। घर के बड़े बुजुर्गों का आपको साथ मिलेगा, जिससे कि आपकी व्हील पावर थोड़ी सी मजबूत होगी। भाई घर के लोगों का साथ मिलता है तो व्यक्ति मजबूती का अनुभव करता है। वहीं अगर घर के लोगों का साथ नहीं मिलता है तो व्यक्ति अंदर ही अंदर टूट जाता है। ससुराल पक्ष से आपका जो तालमेल बिगड़ा हुआ था वो तालमेल अब बेहतर होता हुआ दिखेगा। व्यर्थ का जो खर्च अभी तक हो रहा था, फालतू का इधर उधर, चाहे वाहन में खर्च हो, दवा में खर्च हो या घर के खर्चों में, जो आपका व्यर्थ का खर्च हो रहा था उस खर्च पर अब नियंत्रण लगना शुरू हो जाएगा।
नौकरी में आपको प्रमोशन नहीं मिल रहा था, इस कारण से आप टेंशन में रहते थे, तो अब आपको नौकरी में प्रमोशन भी मिलने के योग बनते हुए दिख रहे हैं। विदेश जाने के योग बन रहे हैं। बहुत से लोग कमेंट बॉक्स में कहते हैं ना, गुरुजी विदेश जाने से संबंधित आप कुछ बताते ही नहीं। तो जो लोग विदेश जाने के काफ़ी टाइम से प्रयास कर रहे थे पर उनका प्रयास सफल नहीं हो पा रहा था, उनको विदेश जाने के योग बनते हुए दिख रहे हैं। बस आपकी कुंडली में बुध की स्थिति अच्छी होनी चाहिए, तब जा कर के ये योग आपको काफ़ी बेहतर रिस्पांस देगा। आपकी माता का स्वास्थ्य अगर खराब चल रहा था पिछले कुछ दिनों से, तो उनके स्वास्थ्य में सुधार आना शुरू होगा। आपकी माता का स्वास्थ्य सुधरता हुआ अब दिख रहा है। यदि आप राजनीति के क्षेत्र में हैं और राजनीति में अभी तक आपको प्रसिद्धि नहीं, नहीं मिली, जनता का समर्थन नहीं मिला, तो अब आपको प्रसिद्धि भी मिलेगी, जनता का समर्थन भी मिलेगा, एकदम निश्चिंत हो जाइए आप। कुल मिला जुला करके बुध का ये जो प-, जो परिवर्तन है मार्गी और उदय होने का, आपका कल्याण करने वाला परिवर्तन है। और बुध मेष राशि में 7 जून 2023 तक रहेंगे और 7 जून तक आपका वो इसी प्रकार कल्याण करते रहेंगे। बीच के लगभग 2 महीने, एक महीना तो सूर्य के ग्रहण दोष में निकल गया। अच्छा, अब इसमें क्या है कि चतुर्थ घर में होते हुए बुध पर शनि की तीसरी दृष्टि भी थी, तो तीसरी दृष्टि तक तो ठीक था क्योंकि बुध शनि में कोई शत्रुता नहीं है। लेकिन बुध जो वक्री हो गए थे और अस्त हो गए थे, उस कारण से आपको काफ़ी नुकसान हुआ। तो शनि की sade sati की इस धूप में यह जो, यह जो परिवर्तन हो रहा है बुध का, यह आपको छांव देने का काम करेगा, निश्चित रूप से करेगा। पिछले 2 महीने आपके काफ़ी भारी गए आप मकर राशि वालों के। sade sati का तीसरा चरण तो चल ही रहा है, एक महीने के लिए ग्रहण दोष बन गया, उस समय भी काफ़ी बैड इफेक्ट आपको झेलने पड़े। फिर बुध भी काफ़ी दिनों से अस्त चल रहे थे, वक्री चल रहे थे, तो इन सब का परिणाम बेहतर नहीं था। बुध जब वक्री हुए थे और अस्त हुए थे तो बहुत से लोगों के मेरे पास कॉल आते थे कि गुरुजी आमदनी काफ़ी कम हो गई है, तो अब चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, अब आमदनी आपकी बढ़ेगी। तो मित्रों, ये रहा आज का परिवर्तन बुध का, आप आनंद लीजिए, आप मकर राशि वाले चिंता न कीजिए, यह, यह परिवर्तन आपके लिए काफ़ी शुभ रहेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। जाते जाते एक बार फिर से कह दूं कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो मित्रों, मैं चलता हूँ। जय शिव शंकर।